Hello student, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम कुछ खास डिस्कस करने वाले हैं और इसमें मैं आपको बताऊंगा कि what is poetry, poetry का अर्थ क्या होता है और एक poem को पढ़कर उसको अंडरस्टैंड करना, that is not an easy task. ये कोई आसान काम नहीं होता है और इसलिए एक poem को जब भी आप पढ़ते हैं तो काफ़ी डिफ़िकल्टीज़ महसूस करते हैं। आज उस डिफ़िकल्टीज़ का अंत अपन कर देते हैं और देखते हैं कि एक poem को किस तरह से रीड किया जाए और उसको समझा कैसे जाए। उसी के ऊपर ये पूरा वीडियो रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है तो लास्ट तक देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। What is poetry? सबसे पहले हम Poetry को समझने के लिए पहले ये समझते हैं कि poem आखिर होती क्या है। Poem एक ऐसा राइटिंग पीस होता है, एक ऐसा, अ, मतलब लिटरेचर का पीस होता है जिसको छोटी-छोटी लाइनों में अरेंज किया जाता है, यानी कि स्मॉल सेंटेंसेस जो है वो अरेंज्ड किए जाते हैं और लिखे जाते हैं। या फिर Poetry को हम इस तरह भी डिफाइन कर सकते हैं कि poetry is a form of literature that uses aesthetic and often rhythmic qualities of language. Poetry यानी कि poem जो है लिटरेचर का एक ऐसा रूप है जिसमें एस्थेटिक फीचर होता है, क्वालिटी होती है। एस्थेटिक मीन्स रस होता है। हिंदी में भी आपको रस की परिभाषा आती होगी कि रस किसे कहते हैं। किसी काव्य को पढ़ने, सुनने या देखने से जिस आनंद की प्राप्ति होती है उसे रस कहते हैं। तो poem को पढ़ने में, चाहे वो इंग्लिश में हो, हिंदी में हो या किसी और भाषा में हो, अगर आप उस भाषा को जानते हैं तो आपको आनंद प्राप्त होता है। इसके अलावा अधिकतर poem में रिदमिक क्वालिटी होती है, यानी कि एक रिदम आती है, एक म्यूज़िकल साउंड जो है उस poem में होता है, उसको आप गा सकते हैं, उसको एक अलग तरीके से पढ़ सकते हैं। Poetry जो होती है उसकी एक और डेफिनेशन यहाँ पे और हम क्लियर कर लेते हैं कि literature that evokes a concentrated imaginative awareness of experience और a specific emotional response through language chosen the arranged for its meaning, sound and rhythm. Poem का जो मीनिंग होता है, उसका अर्थ, उसका साउंड और उसकी रिदम, इन सबको एक इस तरह से अरेंज किया जाता है कि वो लिखने वाले का जो इमोशनल एक्सपीरियंस जो वो करता है उसको वो, अ, मीन्स व्यक्त करती है, यानी कि आपके इमोशंस को व्यक्त करने वाला लिटरेरी, लिटरेचर पीस को हम poem कहते हैं। बेन जॉनसन ने कहा है कि आ, उसने अपनी तरह से मतलब कि poem की छोटी सी एक डेफिनेशन देने की कोशिश करी है। Speak somewhat above a moral mouth. इसका तात्पर्य ये होता है कि मॉरलिटी जो होती है, यानी कि नैतिकता के मुंह से ऊपर उठकर जो भी कुछ कहा जाता है उसको poem कहते हैं। poem को अंडरस्टैंड करने के लिए आपको हमेशा कुछ उसके एलिमेंट्स हैं, उन एलिमेंट्स को अपने दिमाग में रखना है। यानी कि किसी भी चीज़ को समझने के लिए, जैसे अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं या आप कॉमर्स के स्टूडेंट हैं या आप आर्ट के स्टूडेंट हैं, जब भी किसी सब्जेक्ट को आप पढ़ते हैं तो उस सब्जेक्ट के एलिमेंट्स को पढ़ना ज़रूरी होता है। आप एलिमेंट्स को पढ़ने का मतलब यह है कि आप उसकी बनावट को भली भांति जान पाते हैं। मीन्स आप उसको, आपके लिए वो पर्टिकुलर सब्जेक्ट वेल नोन तब हो पाता है या अच्छे से जानकारी उसके बारे में तब हो पाती है जब आप उसके एलिमेंट्स को अच्छे से जान लेते हैं। तो poem के भी कुछ एलिमेंट्स हैं, उन एलिमेंट्स को ध्यान में रखते हुए, माइंड में रखते हुए आप poem को पढ़ते हैं तो निश्चित तौर पर ही poem जो है वो आप आसानी से समझ सकेंगे। देखते हैं इसके एलिमेंट्स क्या-क्या है और उनको डीपली आप कोशिश करिए जानने की, याद रखने की, ताकि जब भी आप poem पढ़ें डेफिनेटली आपको उसका मीनिंग समझ में आ जाए ईजीली। सबसे पहले ये जान लेते हैं एलिमेंट्स को जानने से पहले कि poem को पढ़ा क्यों जाता है। A poem is to be read for its message and that message is hidden in the poem. Poem जो है उसका संदेश जो होता है, poem में जो मैसेज होता है उसके लिए पढ़ी जाती है, जो कि poem में छुपा हुआ रहता है। The message can be acquired by treating the words as symbols. जो वर्ड्स उसमें यूज़ किए गए हैं, यानी कि जो शब्द उस poem में यूज़ किए गए हैं, उनका मीनिंग आपको लेना है, समझना है, लेकिन उनका मीनिंग जो निकलता है उनको एज ए सिंबल, प्रतीकात्मक रूप से लेना है। एग्जैक्टली उनको वैसा का वैसा मीनिंग उनका कभी नहीं निकालना है। Which naturally do not mean what they say, means जो शब्द उपयोग किए गए हैं उसका मतलब, उसका अर्थ ये नहीं होता है कि उनका क्या अर्थ है, यानी कि नेचुरली जो उनका अर्थ निकलता है वो अर्थ poem में बहुत कम टाइम पर होता है, यानी कि उनका मीनिंग कुछ और ही निकल कर सामने आता है। But stand for something else, यानी कि जो शब्द poem में पोएट के द्वारा यूज़ किए गए हैं उन शब्दों का अर्थ poem समझने के लिए जब हम निकालते हैं तो उनका अर्थ जो वाकई में अर्थ होता है वो नहीं लेकर उनको सिंबल के तौर पर कुछ और ही हमें समझना पड़ता है, तब जाके एक poem समझ में आएगी। अगर उसके जिस तरह से शब्द लिखे गए हैं उन शब्दों का अर्थ वही अगर अपन लेते हैं तो हम कभी भी poem को नहीं समझ पाएंगे। poem के मीनिंग को अंडरस्टैंड करने के लिए क्या करना होगा? To understand the meaning of a poem read it more than one once. एक बार से ज़्यादा आपको poem पढ़ना चाहिए, यानी कि poem का मीनिंग आप एक बार पढ़ के नहीं निकाल सकते, उसको एक से ज़्यादा बार आपको पढ़ना होगी। Identify the speaker and the situation. Poem में स्पीकर कौन है? क्या पोएट खुद ही स्पीकर है या किसी और आ, की मुंह से वो बोल रहा है। कहने का मतलब है कि कभी-कभी पोएट क्या करता है, किसी और को स्पीकर बना देता है, खुद लिखता ज़रूर है लेकिन स्पीकर कुछ कोई और हो सकता है। जैसे किसी poem में मान लो कि जैसे आपने हिंदी की poem का ही हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, तो हिंदी की poem आपने सूरदास के पद पढ़े होंगे, तो सूरदास जी वहाँ पे लिखते ज़रूर है, लेकिन कई बार क्या होता है कि यशोदा माँ जो है वो कृष्ण को आ, कहती है, कहती हुई हमें लगती है। तो कहने का मतलब है कि स्पीकर कोई और हो सकता है। और दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि जो स्पीकर है, चाहे वो पोएट है या कोई अदर पर्सन है, हमें ये देखना होगा कि उसकी सिचुएशन क्या है, वो किस कंडीशन में उस poem के जो शब्द बोल रहा है या कह रहा है। तो हमें ये दोनों चीज़ समझना ज़रूरी है। जब तक हम स्पीकर के बारे में पता नहीं लगाएंगे, जब तक हम सिचुएशन के बारे में पता नहीं लगा पाएंगे, तब तक हम उस poem का सही अर्थ नहीं कर पाएंगे, यानी कि उसके मीनिंग को अंडरस्टैंड नहीं कर पाएंगे। So in order to understand the poem we have to read it more than once and we should identify the speaker and the situation of speaker. Speaker किस सिचुएशन में, उसको भी आपको समझना होगा, क्योंकि सिचुएशन हमें बता देती है कि वो किस तरह की बातें बोल रहा है। एक एक करके इसके एलिमेंट्स देख लेते हैं। तो फर्स्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स है, केवल मैंने वही डिस्कस किए हैं। सबसे पहली है थीम। थीम मतलब कि उसका बेस क्या है, poem का बेस क्या है। द मेन आइडिया और मैसेज अबाउट द मैनकाइंड और लाइफ कन्वेड बाय ए पोएट। एक पोएट इंसान या इंसान के जीवन के बारे में या नेचर के बारे में जो भी मेन आइडिया या मुख्य जो उसका बिंदु होता है, जिसको हम सेंट्रल आइडिया भी बोलते हैं, वो थीम होती है। The theme can be the moral of the poem. Poem का जो मोरल होता है वो थीम हो सकती है। और it is a central idea. ये क्या होता है, उसका केंद्रीय भाव होता है, यानी कि सेंट्रल आइडिया। उस सेंट्रल आइडिया को ही हम उसकी थीम कहते हैं। By reading the entire poem the reader can identify the theme. पूरी poem को पढ़ने के बाद ही आपको थीम समझ में आती है। दूसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट इसका है वो है टोन। एलिमेंट है टोन। टोन का मतलब क्या होता है? Poet's attitude towards the subject of the piece, यानी कि जो राइटिंग पीस उसने लिखा है उसके जो सब्जेक्ट है उसके प्रति पोएट का एटीट्यूड कैसा है, पॉजिटिव है, नेगेटिव है, और द वे ऑफ एक्सप्रेशंस या उसका व्यक्त करने का जो तरीका है वो किस तरह से है, किस लहजे में है, मतलब वो लहजा जो है ना वो टोन होता है। It includes the words used in poem, diction, जो वर्ड्स उसने यूज़ किए हैं poem में उन वर्ड्स को आपको देखना होगा, यानी कि उसकी शैली क्या है, भाषा शैली क्या है, उसको हम डिक्शन बोलते हैं। Arranged arrangement of words to create sentence, और सेंटेंस बनाने के लिए पोएट ने किस तरह के सेंटेंसेस का यूज़ मतलब वर्ड्स का किस तरह से यूज़ किया है, जिसको हम सिंटैक्स बोलते हैं। And poet's level of formality, और पोएट कितना फॉर्मल है लिखते हुए, यानी कि वो फॉर्मल है या इनफॉर्मल वर्क उसने लिखा है। कहने का मतलब है कि वो किसको एड्रेस कर रहा है, रीडर में भी वो किसको एड्रेस कर रहा है। कुछ पोएम्स लिखी जाती है किस बच्चों के लिए, कुछ होती है बड़ों के लिए, कुछ लाइफ से संबंधित होती है, कुछ प्रकृति से संबंधित होती है। तो पोएट जो है कितना फॉर्मल है या इनफॉर्मल है, इस बात को भी आपको समझना होगा, तभी आपको उसकी टोन समझ में आएगी। टोन का सीधा सा मतलब ये है कि the way in which we convey our message to others, जिस तरीके से हम अपना संदेश दूसरों को कन्वे करते हैं उसमें हमारे बोलने का तरीका क्या है। The words we have used at the time of conveying our message to others, दूसरों को जब हम मैसेज कन्वे करते हैं तो हमने किस तरह से शब्द को, शब्दों का उपयोग किया है, वो जो है poem की टोन होती है। यहाँ पर कुछ स्पेसिफिक टोन्स के बारे में बताता हूँ जो कि सबसे इंपॉर्टेंट टोन्स है, आपको और क्लियर हो जाएगा उससे कि एक्चुअली में टोन होती क्या है। कुछ इंपॉर्टेंट टोन्स है। Accusatory means charging of wrong doing, किसी के ऊपर आरोप लगा रहा है पोएट क्या गलत करने के लिए। बिटर, बिटर का मीन्स कड़वाहट। एनिमोसिटी मीन्स कहने का मतलब है एग्जिबिटिंग स्ट्रॉन्ग एनिमोसिटी, माने कि किसी से दुश्मनी निकालने के लिए कड़वाहट भरे शब्द बोला जा रहा है। क्रिटिकल, क्रिटिकल का मतलब होता है फाइंडिंग फॉल्ट्स, जब हम किसी चीज़ में गलतियाँ ढूंढते हैं तो पोएट कभी-कभी ऐसी poem भी लिखता है। Earnest means a sincere state of mind, जब पोएट का माइंड या स्पीकर का माइंड बिल्कुल सिंसियर होता है उस कंडीशन में जो मतलब टोन होती है वो अर्नेस्ट होती है। इंटीमेट, इंटीमेट जो टोन होती है वो कहती है वेरी फैमिलियर, मीन्स बहुत ही जानी पहचानी चीज़ें जो है उसमें यूज़ की जाती है। Matter of facts, accepting of conditions, जो स्थितियां हैं परिस्थितियां उनको स्वीकार कर लेना, ये होता है matter of facts. Optimistic means hopeful और चीयरफुल, यानी कि फ्यूचर के प्रति होपफुल रहना या चीयरफुल रहना ऑप्टिमिस्टिक टोन होती है। Reverent, treating a subject with honour and respect, किसी सब्जेक्ट के प्रति बहुत ज़्यादा रेस्पेक्टफुल होना या हम उसको ऑनर देना, ये रिवरेंट होता है। Reflective, illustrating inner most thoughts and emotions, जब पोएट अपने अंदर के भावों को व्यक्त करता है, अपने इमोशंस को, अपने विचारों को व्यक्त करता है जो कि अंदर से आते हैं, उनको रिफ्लेक्टिव टोन कहते हैं। सरकास्टिक मीन्स होता है कास्टिंग, सरकास्टिक मीन्स होता है किसी के ऊपर ताना मारना एक तरह से। सिंसियर, ये जेन्युइन, जेन्युइनिटी को शो करती है। Solemn means tending towards sad reflection, जब पोएट का सैड रिफ्लेक्शन होता है तो उसमें जो टोन होती है उसको सोलेमन कहते हैं। तो कहने का मतलब है कि ये जो टोन है, इन टोन के बेस पर ही एक poem को अंडरस्टैंड किया जा सकता है। और जब किसी poem को पढ़ने के बाद अगर उसको डिस्क्राइब करना पड़े तो आप जो अपने आंसर्स हैं, अपना डिस्क्रिप्शन है, अपना explanation, उनमें आप यूज़ कर सकते हो कि the particular poet used bitter tone in the poem to express his और the speaker's animosity towards a particular person, और the poet criticise a particular subject और पर्टिकुलर सिचुएशन। इस तरह से हम इन टोन्स का यूज़ करते हैं जब हम उस poem को एक्सप्लेन करते हैं। तो मैटर ऑफ फैक्ट्स मीन्स हम इस तरह से यूज़ कर सकते हैं कि the particular poet in his poem by telling these sentences और these words he accept the particular situation, है ना, वो किसी सिचुएशन को एक्सेप्ट uh, कर रहा है, इस इन शब्दों का उपयोग करके उसने ऐसा कहना चाहा है। इस तरह से आप अपनी poem का explanation जब करोगे तो आप आसानी से उसको कर पाओगे, अपने आंसर्स जो है बहुत ही अच्छे तरीके से आप लिख पाओगे और आपके आंसर जो है वो बहुत इम्प्रेसिव होंगे, क्योंकि ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक या ग्रेजुएशन स्टैंडर्ड तक भी केवल वो अच्छे स्टूडेंट्स जो कि लैंग्वेज को अच्छे से समझते हैं केवल वही इस तरह के आंसर्स लिख पाते हैं। तो मैं सजेस्ट करूंगा आपको कि इन टोन्स के जो वर्ड्स है poem को अच्छे से समझ के आप explanation में यूज़ करिए। नेक्स्ट एलिमेंट है मूड। मूड का क्या मतलब होता है? What emotions evoked by a text by using many devices to create the mood in a text. Literature के कई सारे डिवाइसेस होते हैं जिनको लिटरेरी डिवाइसेस बोलते हैं। उन डिवाइसेस का यूज़ करते हुए, शब्दों का प्रयोग करते हुए किस तरह से पोएट अपने इमोशंस को कहता है, ठीक है, that is a mood. Such as जैसे कि डायलॉग, जैसे टू, आ, मतलब दो कैरेक्टर के बीच में डायलॉग्स होते हैं, ठीक है, कई सारी पोएम्स होती है जिसमें डायलॉग्स भी होते हैं। सेटिंग, सेटिंग का मतलब क्या होता है कि poem वेयर कहाँ लिखी गई, व्हेन कब लिखी गई, हु आर द कैरेक्टर और उसमें कैरेक्टर्स कौन-कौन है। दूसरा है प्लॉट। प्लॉट एक्चुअली में, अ, poem का हिस्सा ना होते हुए हम बोल सकते हैं कि ये यूज़ होता है सबसे ज़्यादा प्ले के लिए। तो इसमें rise and fall of actions and events, जब भी जो एक्शंस और मतलब इवेंट्स है, घटनाएं हैं और जो क्रियाएं जो हो रही है उनका कब कब वो ज़्यादा होती है, कब कब कम होती है, यानी कि कब एक्सट्रीम सिचुएशन बनती है, कब अच्छी सिचुएशन बनती है, है ना, कब कन्फ्यूज़न वाली सिचुएशन बनती है, ये होता है प्लॉट। तो कभी poem में भी होता है ये, लेकिन मैक्सिमम इसका जो, अ, प्लॉट है वो, अ, हम यूज़ करते हैं, प्लॉट जो है वो प्ले का एलिमेंट होता है। कुछ इंपॉर्टेंट मूड्स यहाँ पर हैं, सस्पेंस वाला, जहाँ पर सस्पेंस वगैरह, लोनली जब पोएट अकेलापन महसूस करता है, हैप्पी भी हो सकता है, एंग्री, एनेक्सियस, टेंस, टेंशन वाला, सस्पिशियस हो सकता है, आ, एक्साइटमेंट वाला हो सकता है, डिप्रेस्ड वाला हो सकता है, स्केर्ड एंड डिस्गस्टेड। तो ऐसे कुछ प्लॉट जो मूड्स होते हैं वो poem में हो सकते हैं। तो हम जब भी explanation करेंगे किसी poem का तो इनका भी यूज़ कर सकते हैं कि पोएट जो है वो किस तरह की, आ, मतलब मूड में है, क्या चीज़ें वो कहना चाह रहा है। तो poem का ओवरऑल मूड वो होगा जो उसके वर्ड्स, आ, जो यूज़ किए गए हैं उसमें वेरियस डिवाइसेस का यूज़ करते हुए और उनको किस तरह से उन्होंने, आ, मतलब एक्सप्लेन, आ, करने की कोशिश करी है। तो poem की डायलॉग्स को ध्यान रखेंगे अपन, उसके सेटिंग को ध्यान रखेंगे और प्लॉट को ध्यान रखेंगे कि वो किस तरह का है और उसके पर्टिकुलर मूड्स को हम समझ पाएंगे।
The next element is imagery. Imagery means होता है एक तरह से कोई तस्वीर बनाना या इमेजिनेशन करना। The figurative painting of a vivid picture in the mind of a reader with words is imagery. Imagery क्या होती है? शब्दों के माध्यम से जब एक पोएट रीडर के दिमाग में एक पिक्चर क्रिएट कर देता है, यानी कि एक तस्वीर बना देता है, और अगर कोई पेंटर उसको पढ़ ले तो वो पेंटर निश्चित तौर पर ही एक इमेज बना सकता है। यहाँ पर कुछ poem की लाइंस है, जो poem का नाम है कुबला खान और which is written by S T Coleridge या सैमुअल टेलर कॉलरिज ने लिखी है। So twice five miles of fertile ground, ground के बारे में बात कर रहा है, उपजाऊ ग्राउंड के बारे में। So twice five miles of fertile ground with walls and towers were girdled round, and here were gardens bright with sinuous rills. ये जो poem है इसमें एक एक चीज़ इस तरह से डिस्क्राइब करी है कि वॉल्स है, टावर्स है, ठीक है, इसके अलावा फर्टाइल ग्राउंड है, गार्डन है, ठीक है। तो इस तरह से एक इमेज आपके दिमाग में बन जाती है कि पर्टिकुलर जो poem है वो किस तरह की बात कर रही है और किस तरह का उसका पूरी इमेजिनेशन जो है आप रीडर के माइंड में पढ़ते हुए क्रिएट हो जाती है। तो जब भी एक poem को आप पढ़ते हो तो एक इमेज का क्रिएट होना ज़रूरी है। याद रखिए, जब इमेज आपके दिमाग में क्रिएट हो पाएगी तभी आप उस poem को लॉन्ग टर्म तक जो है अपने माइंड में सेव कर पाएंगे, यानी कि आप उसको भूलोगे नहीं जल्दी, और अपनी एग्ज़ाम्स वगैरह में जब भी आपको आती है आप उसका बेटर तरीके से explanation कर सकते हो या बेटर आंसर्स अपने बना सकते हो आप। The last element of the poem is symbolism, which is very important. कई सारे पोएट्स हैं जिनको आपने पढ़ा होगा, ठीक है, जैसे रॉबर्ट फ्रॉस्ट है, ठीक है, जैसे आपके विलियम वर्ड्सवर्थ है और, अ, जॉन मिल्टन है, विलियम शेक्सपियर की सोनेट्स है, या फिर, अ, आपके रविंद्रनाथ टैगोर हैं। इनने जितनी पोएम्स लिखी है उनमें, अ, और जैसे क्लास ट्वेल्थ में अगर आप चलते हैं तो वहाँ पर, अ, टू ऑटम है, और इलेवेंथ क्लास में अगर अपन जाते हैं तो वहाँ पर कुछ पोएम्स है जो कि बहुत ही अच्छे पोएट की पोएम्स है और उन्होंने सिम्बॉल्स का यूज़ किया। और सिम्बॉल की डेफिनेशन हमने पहले ही देख ली है, फिर देख लेते हैं सिम्बॉलिज्म क्या होता है। The presentation of tangible object, tangible मतलब जो दिखते हैं, that actually represents an abstract और intangible concept और आइडिया is symbolism. जो चीज़ें दिखती है उन वर्ड्स को यूज़ करता है पोएट, और जो उनका meaning निकल के आता है वो कोई एब्स्ट्रैक्ट थिंग हो सकती है, इंटेंजिबल हो सकती है, यानी कि जिनको हम देख नहीं सकते। कहने का मतलब है कि शब्दों के माध्यम से पोएट हमें जो दिखाता है एक्चुअली वो उनकी बात नहीं करता है। जैसे यहाँ पर एक poem है जो कि विलियम ब्लेक की एक poem है, उसने कहा है कि a sunflower Weary of time, who contest the steps of the sun, seeking, uh, seeking after that sweet golden clime where the traveller's journey is done. यहाँ पर सबसे पहले उन्होंने यूज़ किया है ए सनफ्लावर्स। विलियम ब्लेक ने जो सनफ्लावर है तो सिंबल के तौर पर यूज़ किया है। सनफ्लावर मीन्स दिखता है, टेंजिबल थिंग है। सनफ्लावर टेंजिबल थिंग है जो हमें पोएट दिखा रहा है, लेकिन वो बात किसकी कर रहा है जो यहाँ पर वो नहीं दिखा रहा है, और वो बात कर रहा है किसकी, ह्यूमन बीइंग्स की। यहाँ पर वो इंसान को कह रहा है। आपने हिंदी में भी एक, अ, अ, जो कविता है उसका सुना होगा, एक दोहा टाइप है, अ, एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है क्या, अ, कि वो दोहा है कि सोरठा है, परंतु मुझे उसकी एक लाइन ज़रूर यहाँ पर याद आ रही है, माली आवत देख कर कलियन करी पुकार। तो यहाँ पर माली जो है वो यमराज को पोएट ने बोला था, और कलियाँ जो है वो उन लोगों को बोला था, वो ह्यूमन काइंड जो कि अभी युवा अवस्था में है। फूल फूल चुन लिए कल ही हमारी बार। तो फूल फू-, मतलब वो लोग जो कि बूढ़े हो चुके हैं, तो यमराज ने उन लोगों को मतलब कि, अ, वो मर गए, मरने वाले हैं अब, और कल ही हमारी बारी का मतलब हो रहा है कि आने वाले टाइम में हमारी भी बारी आएगी, हम भी एक दिन बूढ़े हो जाएंगे। तो उसी तरह से पोएट ने यहाँ पर भी सनफ्लावर जो है उनको एक ह्यूमन बीइंग की तरफ, अ, तरह ही लिया है, और यहाँ पर एक इमेज मतलब एक तरह से सिंबल के तौर पर उनका यूज़ किया है। तो आशा करता हूँ आपको यहाँ तक का वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। ये फ-, अ, जो एलिमेंट्स मैंने डिस्कस किए हैं बहुत इंपॉर्टेंट है किसी poem को समझने के लिए। आप इनका यूज़ करिए, अपनी poem को समझिए और फिर देखिए आपकी, आपके लिटरेचर पार्ट जो है आपकी इंग्लिश का वो बहुत स्ट्रांग हो जाएगा, डेफिनेटली हो जाएगा अगर आप इनका सही से यूज़ करते हो। अगर इससे रिलेटेड कोई भी आपको, अ, प्रॉब्लम आती है, प्रॉब्लम क्रिएट होती है, तो you can write me in comment box, I will write back with your solution. आपका सॉल्यूशन के साथ मैं आपको कमेंट करूंगा, और डेफिनेटली अगर कुछ लगता है ऐसा तो डेफिनेटली उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बना दूंगा ताकि आपकी सारी प्रॉब्लम्स जो है उससे रिलेटेड दूर हो जाए। आपको वीडियो को देखना होगा, शेयर करिए आप अपने फ्रेंड्स के साथ, so that they can also get benefited, वो उनको भी, अ, थोड़ा फ़ायदा हो जाए उस चीज़ का। और इसको शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिए ताकि आप लिटरेचर के प्रति अवेयर हो सकें। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much.